महोबा में 75वें गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर पुलिस अधीक्षक अपर्णा गुप्ता के नेतृत्व में शहर में फ्लैग मार्च निकाला गया। राष्ट्रीय पर्व को शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न कराए जाने को लेकर एसपी ने पुलिस मातहतों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए हैं। तो वहीं तमाम थाना प्रभारियों के साथ संवेदनशील इलाकों का भ्रमण कर वाहनों की चेकिंग ऑफ होटल में आने जाने वाले संदिग्धों की सघन चेकिंग करने के आवश्यक निर्देश दिए हैं। Mahoba Police अधीक्षक अपर्णा गुप्ता ने बताया कि कल 26 जनवरी को लेकर तैयारी पूरी कर ली गई है। इस राष्ट्रीय पर्व पर किसी भी तरह की कोई अप्रिय घटना घटित न हो सके, इस बात को ध्यान में रखते हुए शहर में पुलिस बल के साथ फ्लैग मार्च निकाला गया है। साथ ही शहर के तमाम संदिग्ध इलाकों में फ्लैग मार्च कर थाना प्रभारी को आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए हैं। 26 जनवरी राष्ट्रीय पर्व पर किसी भी बाहरी व्यक्ति के द्वारा शहर में आने पर उसकी सघन चेकिंग करने के भी निर्देश दिए गए हैं।
देखिए, आज 26 जनवरी की गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या है। इस नाते आज हम सबके द्वारा जो हमारा थाना कोतवाली का मिश्रित आबादी वाला क्षेत्र है, उसमें भारी फोर्स के साथ रूट मार्च किया गया ताकि लोगों को एक सुरक्षा का एहसास हो, साथ ही जो यहाँ पे सुरक्षा की व्यवस्थाएँ की गई हैं उनका जायज़ा लिया जा सके। तो यहाँ पर काफ़ी सारे लोग थे, बहुत सभी चौकी प्रभारी और महिला थाना की सारी फोर्स और सारे अधिकारियों, हम सबने मिलकर रूट मार्च किया है।
क्या निर्देश दिए गए आपको आज?
आज सबको ये निर्देश दिए गए हैं कि जितने भी हमारे रेलवे स्टेशन हैं या बस स्टैंड हैं मिश्रित आबादी वाले क्षेत्र, वहाँ पे पुलिस लगातार भ्रमणशील रहे, विजिबल रहे और लोगों से पूछे यदि उनको कोई समस्या है तो उसका सोल्यूशन करें। साथ ही चेकिंग अभियान चलाया जाए जितने भी हमारे होटल्स, रेस्टोरेंट्स या रुकने की जगह हैं, और ओवरऑल सेक्टर्स बनाते हुए फोर्स डिप्लॉयमेंट करते हुए कल का त्यौहार अच्छे से बीते, इसको सुनिश्चित किया जाए।